हेलो स्टूडेंट्स, मैं आप सभी का स्वागत कर रही हूँ definitesuccesspathshala में। आज हम लेकर आए हैं class 10th Hindi Course A के लिए। तो अभी जो हमने लास्ट अपना चैप्टर किया है वो हमारा चैप्टर था नौबतखाने में इबादत। तो उसका हमने डिटेल एक्सप्लेनेशन कर लिया, फिर उसके बाद हमने उसके एनसीईआरटी क्वेश्चंस भी कर लिए। साथ ही साथ एनसीईआरटी क्वेश्चंस के मैंने आपको एक प्रैक्टिस पेपर दिया था और कहा था कि उसे आपको सॉल्व करना है, ठीक है। बोला था ना कि सॉल्व करना है कि अच्छे से आप उसको लिख के सॉल्व करोगे। लिख के सॉल्व करने के फ़ायदे भी आपको बता दिए थे। वो फ़ायदे भी आपको अगर चाहिए तो ये मत सोचिए कि भाई एग्ज़ाम अगर फेब में पड़ेगा तो हम जनवरी में प्रैक्टिस कर लेंगे, ऐसा कुछ नहीं होगा। आप चाहे जितनी प्रैक्टिस कर लो, एक बार में आप पूरी चीज़ नहीं खा सकते हो, ठीक है। आप ये पूछो, सोचो कि भाई हम साल भर का खाना एक ही दिन में खा लें और हम स्वस्थ बने रहें, ये पॉसिबल नहीं होता है। हमें डेली डेली थोड़ा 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 खाना पड़ता है, ठीक है ना, तभी तो हम रहते हैं। तो वही नियम यहाँ पढ़ाई के साथ लागू होता है। ये कहो कि हम सारी पढ़ाई जाके हम एक महीने में कर लेंगे, हो जाएगा सब कुछ, नहीं होता है। जो आपके साथ रिजल्ट आ रहा है आप उससे कहीं डबल अच्छा कर सकते हो अगर आप पूरे साल में अच्छे से पढ़ते रहो तो, ठीक है ना। तो इस अच्छे से पढ़ते रहने के लिए ही हम लोगों ने आपके लिए डेली प्रैक्टिस पेपर निकाले हैं। एक चैप्टर मेरा कंप्लीट होता है, हम आपको एक प्रैक्टिस पेपर देते हैं ताकि आप अच्छे से उस पूरे चैप्टर को अच्छे से समझ चुके हो। तो चलो आंसर कर लो, रिवीजन हो जाएगा, अपने आप को आप वैल्यूएट कर लोगे कि मैं ठीक तरीके से समझ पाया कि नहीं समझ पाया। आंसर राइटिंग अच्छे से आ जाएगी, हैंड राइटिंग सुधर जाएगी, मिस्टेक सुधर जाएगी, स्पीड्स बन जाएगी, बहुत सारी चीज़ें हो जाएंगी अगर आप करते हो तो, ठीक है ना। तो इसलिए लिख के लिटरली करना। अब ये जो आपको प्रैक्टिस पेपर मैंने दिया था class 10th Hindi Course A की बुक थी हमारी क्षितिज भाग दो, इसका गद्य खंड हम कर रहे हैं, अध्याय संख्या है ग्यारह, नौबतखाने में इबादत। इसे हमारे सामने प्रस्तुत किया है यतीन्द्र मिश्र जी ने। और इस प्रैक्टिस पेपर में मैंने आपको दिए थे दो गद्यांश, पठित गद्यांश थे इसी चैप्टर के। हर एक गद्यांश में पांच बहुविकल्पीय प्रश्न थे, तो यानी कि दो गद्यांश पे पांच पांच करके दस प्रश्न हुए थे आपके बहुविकल्पीय। लघु उत्तरीय भी आपको मैंने दस प्रश्न दिए थे और एक प्रश्न हमारा था कितने मार्क्स का, टू मार्क्स का। हम्म ये लघु उत्तरीय प्रश्न थे। वर्ड लिमिट आपको मैंने बता दी थी, 25 टू 30 वर्ड्स के अंदर इनका आंसर आपको लिखना है। तो I hope सब कर लिया होगा। चलिए फटाफट आंसर चेक कर लीजिए। आंसर राइटिंग अगर आपको सही करनी है तो उसका टिप मैं आपको दे देती हूँ कि जो आंसर आपने लिखा है, हमें पता है कि जो क्वेश्चन पूछा गया है उसका आंसर हमें पता है। आंसर राइटिंग में खाली हमें अपने लिखने के तरीके को एनहांस करना है। इसके लिए शब्दों का सही चयन करना है, वाक्यों को सही बनाना है।
आप ये कहो कि हम सिंपल जो बोलचाल की भाषा है उसी में लिख दें, ये ज़रूरी नहीं है। थोड़ा सा उसे आपको उसकी कैटेगरी, जैसे हम बोलेंगे कि जैसे नौबत खाने इबादत हमने जो चैप्टर पढ़ा उसमें कोई भी एक सेंटेंस ले लो, जैसे कि आ, क्या कह, जो बिस्मिल्लाह खां जी जो हैं वो हिंदू मुसलमान एकता पर बल देते थे। अब इसी को, ये तो हमने एकदम साधारण बोलचाल में लिख दिया, अगर इसी को हम थोड़ा सा एनहांस करना चाहें तो क्या देंगे? इसमें सिंपल है, बस उस्ताद बिस्मिल्लाह अली खां जी सांप्रदायिक सौहार्द के जीते जागते फरिश्ते थे। आप इस तरीके से दे सकते हो, दे सकते हो ना, अच्छे से लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो? बस आपको जैसे अब ये शब्दावली आप कैसे चयन करोगे, ये देखिए आंसर आपने लिखा, सही लिखा होगा, शब्दावलियाँ आप जो मैं आपके लिए आंसर शीट लेकर आ, जो आप मैं सोल्यूशन दूंगी, इसमें आपको ऐसे बहुत तरह के वर्ड्स मिलेंगे। जब आप डेली डेली लिखना शुरू करोगे ना, पढ़ना शुरू करोगे, तो ऐसे बहुत सारे शब्द आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली आने लगते हैं जिन्हें आप अपने आंसर राइटिंग में इम्प्लीमेंट कर सकते हो, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले हमारे पास में आएगा हमारा गद्यांश, जिस पर हमारे सामने पांच बहुविकल्पीय प्रश्न दिए गए हैं। पांचों प्रश्न हमें करने हैं, एक प्रश्न के लिए एक नंबर आपको मिलेगा। अमीरुद्दीन अभी सिर्फ छह साल का है और बड़ा भाई शमशुद्दीन नौ का। अमीरुद्दीन को पता नहीं कि राग किस चिड़िया को कहते हैं, मतलब राग से भी उन्हें कोई वास्ता नहीं है। और ये लोग मामू जान वगैरह जो बात बात पर भीम पलासी और मुल्तानी कहते रहते हैं, क्या वाजिब मतलब हो सकता है इन शब्दों का? इस लिहाज से अभी उम्र नहीं है अमीरुद्दीन की, जान सके इन भारी शब्दों का वजन कितना होगा। तो कहने का तात्पर्य है कि भाई छः साल का बच्चा क्या जाने कि भीम पलासी और मुल्तानी क्या होता है। अब मामा लोग तो भाई महारत रखे जो है शहनाई वादन करते हैं, उन्हें आइडिया, उनको समझ में नहीं आ रहा है कि ये लोग जो बार बार भीम पलासी और मुल्तानी कहते हैं ये राग के नाम है, और भला ये राग कौन सी चिड़िया होती है ये उनको पता नहीं है। अब देखिए ये वही अमीरुद्दीन है जो बड़े होकर एक इतने बड़े उस्ताद बने। छः साल की उम्र में उन्हें रागों का कोई भी मतलब पता नहीं था। गोया इतना ज़रूर है कि अमीरुद्दीन व शमशुद्दीन के मामा सादिक हुसैन तथा अली बख्श देश के जाने माने शहनाई वादक थे। तो अब देखिए यहाँ पर नाम उनके दे दिए गए ना, मामा थे कौन से, सादिक हुसैन और अली बख्श, ये जाने माने शहनाई वादक थे। विभिन्न रियासतों के दरबार में बजाने जाते रहते थे। जैसा कि मैंने आपको जब चैप्टर चैप्टर एक्सप्लेन किया था तो ये बताया था कि उनके समय में राजा महाराजा हुआ करते थे, रियासतें हुआ करती थी, वहाँ बजाने जाते थे तो जाने माने थे। हाँ, रोजना मचे में बालाजी का मंदिर सबसे ऊपर आता है। हर दिन की शुरुआत वहीं ड्योढ़ी पर होती। यहाँ पर रोजना मचे का मतलब रोजगार के लिए, वे ड्योढ़ी पे जाकर बजाते थे तो वहाँ पे भी मिलता था। इसके बाद रियासतों में जाकर बजाते थे तो वहाँ पे, मतलब अपनी रोजी रोटी चलाने के लिए सबसे पहला जो होता था वो क्या होता था? बालाजी की मंदिर की ड्योढ़ी पर शहनाई बजाना। हर दिन की शुरुआत वही ड्योढ़ी पर होती। मंदिर के विग्रहों को पता नहीं कितनी समझ है जो रोज बदल बदल कर मुल्तानी, कल्याण, ललित और कई भैरव रागों को सुनते रहते हैं। ये खानदानी पेशा है अली बख्श के घर का। उनके अब्बा जान भी यही ड्योढ़ी पर शहनाई बजाते रहते हैं। तो समझ में आया कि छोटे से जो हमारे अमीरुद्दीन हैं उनको नहीं अंदाज़ा कि भाई ये क्या हो रहा है, क्या राग है, लेकिन उनके घर में सभी का खानदानी पेशा यही है। शुरू से सभी जो है वो इनको ही बजाते चले आ रहे हैं, शहनाई वादन करते आ रहे हैं। तो सबका अपना अपना जो है एक तरीका होता है कम, कमाने का। उसी तरीके से इनके यहाँ खानदानी पेशा रहा शहनाई वादन, जिससे इनकी अपनी शोहरत तो हुई हुई, लेकिन रोजी रोटी भी इसी से चलती थी। चाहे बालाजी की मंदिर पर बजाना हो, चाहे रियासतों में गाना बजाना हो, इन सारे से उनको काफ़ी पैसा मिलता था जिससे उनका घर चलता था। अब इस पर जो है आपके पास क्या है, बहुविकल्पीय प्रश्न है। पहला प्रश्न है, अमीरुद्दीन की उम्र कितनी है, कितनी बताई गई? पाँच वर्ष, सात वर्ष, चार वर्ष या छह वर्ष? इस गद्यांश में कितनी बताई गई है? तो इस गद्यांश में बताई गई है छह वर्ष की। तो जो दिया जा रहा है उसको आप ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट आते हैं, अमीरुद्दीन के मामा थे, कौन थे? सादिक हुसैन और अली बख्श, दो लोग थे ना। ऑप्शन देखते हैं, सादिक हुसैन, अली बख्श, उपरोक्त दोनों या अल्लाह रखा खां। तो कौन थे? दो लोग थे, सादिक हुसैन, अली बख्श। तो हम किसमें लगाएंगे? तीसरे पे निशान, जहां पर लगा है उपरोक्त दोनों। नेक्स्ट, भीम पलासी क्या है? भीम पलासी और मुल्तानी क्या है? राग है ना। तो चलिए देखते हैं, संगीत का एक राग है, गाने का बोल है, शहनाई का प्रकार है या पुरस्कार है। तो भीम पलासी क्या हुआ? भीम पलासी संगीत का एक राग है। तो इसमें कई नाम दिए गए, कल्याणी, मुल्तानी, चैती और भीम पलासी। तो ये सारे आपको ध्यान रखने, ये बदल बदल के रागों के नाम हैं। अली बख्श के घर का खानदानी पेशा है। अली बख्श कौन थे? अमीरुद्दीन के मामा, जो खुद शहनाई बजाते थे। तो उनके घर का पेशा क्या था बताइए? शहनाई बेचना, मंदिर में शहनाई बजाना, राग बनाना या उपरोक्त सभी। तो उनके घर का जो खानदानी पेशा है वो है मंदिर में शहनाई बजाना। अब यहाँ पे ऑप्शन ये दिया था तो हमने ये लगाया, वैसे उनके जो खानदानी पेशा है वो है सिर्फ शहनाई बजाना, मंदिर में बजाना नहीं, वो तो रियासतों में भी जाकर बजाते थे। अब ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हमें चलना पड़ता है, क्या ऑप्शन दिया गया है जो हमारे सही बैठता है। अब देखो शहनाई बेचने का तो उनका तो था ही नहीं, राग बनाना भी नहीं था, उपरोक्त सभी हम लगा सकते नहीं हैं, तो ऑप्शन हमारे पास बज रहा था मंदिर में शहनाई ही बजाना। अब इसमें सिर्फ शहनाई बजाना भी हो सकता था, रियासतों और मंदिर में शहनाई बजाना हो सकता था, ठीक है ना। तो ये अब आपको ऑप्शंस जो दिए जाएंगे उन्हीं के अकॉर्डिंग आप चलेंगे। नेक्स्ट है, अमीरुद्दीन के भाई का नाम था, क्या नाम था? सादिक, मुल्तानी, शमशुद्दीन या अली बख्श। अब अमीरुद्दीन के भाई का नाम क्या था? वो था शमशुद्दीन। और अमीरुद्दीन के मामा का क्या नाम था? सादिक हुसैन और अली बख्श। तो ये नाम आपको याद रखने हैं। तो अमीरुद्दीन के भाई का नाम क्या था? शमशुद्दीन। चलिए अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट गद्यांश पे। फिर गद्यांश को हमें ध्यान से पढ़ना है। इस पर आधारित हमारे सामने पांच बहुविकल्पीय प्रश्न दिए गए हैं, पांचों करने हैं, एक क्वेश्चन पे एक मार्क्स मिलेगा, ठीक है। देखिए क्या है, अमीरुद्दीन की उम्र चौदह साल है। अब इससे पहले जो हमने पढ़ी थी उसमें छह साल थी, अब हम कब आ गए? जब वो चौदह साल के हो गए। मसलन बिस्मिल्लाह खां की उम्र अभी चौदह साल है, तो अमीरुद्दीन कौन? बिस्मिल्लाह खां। वही काशी है, वही पुराना बालाजी का मंदिर जहां बिस्मिल्लाह खां को नौबत खाने रियाज के लिए जाना पड़ता था। हर बार जाते थे, हर सुबह जाते थे, मगर यह रास्ता है बालाजी मंदिर तक जाने का। यह रास्ता रसूलन बाई और बतूलन बाई के यहाँ से होकर जाता। इस रास्ते से अमीरुद्दीन को जाना अच्छा लगता है। इस रास्ते ना जाने कितने तरह के बोल बनाव, कभी ठुमरी, कभी टप्पे, कभी दादरा के मार्फत डेहोड़ी तक पहुंचते रहते थे। मतलब क्या होता था, चौदह साल की उम्र में जो अमीरुद्दीन यानी कि अली, जो आपके उस्ताद बिस्मिल्लाह अली खां थे, यह क्या करते थे, डेढ़ी अब बालाजी की जो डेवढ़ी थी वहाँ पे जाके ये रियाज करते थे, मतलब जाके वहाँ शहनाई बजाया करते थे। अब अपने घर से बालाजी मंदिर तक पहुँचने का जो इन्होंने रास्ता सिलेक्ट किया था, जो चूज़ किया था रास्ता, वो रास्ता लेते थे क्या, रसूलन बाई और बतूलन बाई के घर से होके जाने का, क्योंकि जब तक ये उस रास्ते से गुजरते थे ना तो वहाँ तरह तरह के राग रागनियाँ इनको सुनने को मिलते थे रसूलन बाई और बतूलन बाई के मुंह से, जो बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही लय सुर में गाया करती थी। तो ये कौन कौन से राग गाती थी, देखिए यहाँ पर दिया गया है, कभी ठुमरी, कभी टप्पे, कभी दादरा। ये सारे सुनते हुए जो है, है अमीरुद्दीन कहाँ पहुँचते थे, बालाजी के मंदिर में।
रसूलन और बतूलन जब गाती तब अमीरुद्दीन को खुशी मिलती। क्यों? क्योंकि वो ऐसा गाती कि दिल को छू जाता। अपने ढेरों साक्षात्कारों में बिस्मिल्लाह खां साहब ने स्वीकार किया है कि उन्हें अपने जीवन के आरंभिक दिनों में संगीत के प्रति आसक्ति इन्हीं गायकी बहन, गायिका बहनों से सुनकर मिली। तो कहने का मतलब है कि एक होता है ना हमारा इंटरेस्ट जागना किसी काम को लेकर, तो अमीरुद्दीन यानी कि बिस्मिल्लाह खां का इंटरेस्ट संगीत की तरफ जगाने में सबसे बड़ा हाथ इन दो बहनों का रहा। इन दो बहनों की गायकी सुनकर इनका संगीत की तरफ धीरे धीरे जो एक मोह है, एक आकर्षण है, वो बढ़ने लगा था। एक प्रकार से उनकी अबोध उम्र ने में अनुभव की स्लेट पर संगीत प्रेरणा की वर्णमाला रसूलन बाई और बतूलन बाई ने उकेरी। यानी कि इनको उन्होंने अपनी ज़िंदगी की स्लेट, ज़िंदगी को स्लेट माना और उस पर वर्णमाला माना। कौन लिख रहा था? रसूलन बाई और बतूलन बाई क्या संगीत। उससे ही धीरे धीरे इनके अंदर संगीत को वो अपनाने की जो ललक है, जो इंटरेस्ट है, वो जगा। अब इस पर पांच प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है, बिस्मिल्लाह खां रियाज के लिए जाते थे, कहाँ जाते थे? मामा के घर, नौबत खाना, बालाजी मंदिर या गंगा घाट? तो वो कहाँ जाया करते थे? बालाजी मंदिर के नौबत खाने में। देखिए, चलिए देखिए, अब ये एक ऐसा है, देखिए यहाँ पर जैसे ही मेरे सामने आंसर आया बिस्मिल्लाह खां रियाज के लिए जाते थे, तो हमारे दिमाग में ये था कि रियाज के लिए तो डेली बालाजी मंदिर जाते थे, लेकिन यहाँ ऑप्शन में ऑलरेडी नौबत खाना दिया गया है और ये एकदम सही है, सटीक आंसर है। अब ऐसे आंसर्स आपके पास आएंगे, अब आपके सामने जैसे आएगा आप तुरंत कहोगे अरे वो तो बालाजी मंदिर जाते थे रियाज करने, वो बालाजी मंदिर के नौबत खाने में जाते थे। तो नियर बाय आंसर क्या हुआ? नौबत खाना। ठीक है, बालाजी मंदिर तब वो सटीक नहीं हुआ। अगर मान लीजिए सिर्फ बालाजी मंदिर दिया होता, नौबत खाना नहीं दिया तो, तो हम नौबत खाना ना लगाते। ठीक है, तो ये सटीक आंसर क्या होगा? नौबत खाना। नेक्स्ट आते हैं, नौबत खाना जाने के रास्ते में किसका घर पड़ता था? रसूलन बाई का, सादिक का, चाचा का या मामा का? तो अब इसमें देखिए जो सही आंसर है वो रास्ते में पड़ता था रसूलन बाई का। अब इसमें जो ऑप्शन हो सकता है रसूलन बाई, बतूलन बाई, बतूलन बाई भी हो सकता है, उपरोक्त तो दोनों भी हो सकते हैं। अब ये ऑप्शंस पे डिपेंड करता है कि आपको ऑप्शंस क्या दिए जा रहे हैं। नेक्स्ट है, बतूलन बाई के घर से होकर नौबत खाने जाने वाला रास्ता अमीरुद्दीन को क्यों अच्छा लगता था? क्या कारण था अमीरुद्दीन को वही रास्ता अच्छा लगता था जो रसूलन बाई और बतूलन बाई के घर से होकर जाता था? इसका रीजन देखिए, संगीत के बोल बनाव सुनने को मिलते थे, यह रास्ता छोटा था, एक रास्ते पर उनका मित्र था, उपरोक्त सभी। तो सही क्या था? क्योंकि इस रास्ते पर संगीत के बोल बनाव सुनने को मिलते थे। संगीत में कभी ठुमरी, कभी ठप्पे, इस तरीके की चीज़ें मिलने सुनने को मिलती थी। तो ये सारी चीज़ें धीरे धीरे अमीरुद्दीन को आकर्षित करती थी, नहीं ये सुनने में इतना अच्छा है, मैं इसी रास्ते से जाऊंगा, इसीलिए उन्होंने वो रास्ता अपनाया था। नेक्स्ट है, अमीरुद्दीन को खुशी कब मिलती थी? कब मिलती थी बताइए जरा। बतूलन के गाने पर, रसूलन के गाने पर, उपरोक्त दोनों अवसरों पर या मंचीय प्रस्तुति पर। अब बताइए कब खुशी मिलती थी? यानी जाहिर सी बात है रसूलन और बतूलन के गाने पर, तो यहाँ लगाएंगे दोनों अवसरों, क्योंकि रसूलन के गाने पर भी मिलती थी और बतूलन के गाने पर भी मिलती थी। उस कंडीशन में हम क्या लगाएंगे? उपरोक्त दोनों अवसरों पर उन्हें वो खुशी प्राप्त होती थी। नेक्स्ट आ जाते हैं, प्रश्नोक्त गद्यांश के लेखक हैं। प्रश्नोक्त का मतलब जिस गद्यांश से प्रश्न किए जा रहे हैं उस गद्यांश के लेखक कौन है? तो मैंने तो आपको पहले बताया है यतीन्द्र मिश्र हैं। और चलिए देखते हैं, सर्वेश्वर दयाल, मनु भंडारी, यतीन्द्र मिश्र या यशपाल। तो सही कौन है? यतीन्द्र मिश्र। चलिए यहाँ पर खत्म हो गए हमारे बहुविकल्पीय प्रश्न। अब हम किस पे आ चुके हैं? अब हम आ चुके हैं लघु उत्तरीय प्रश्नों पर, ठीक है, जहां पर प्रश्नों के उत्तर हमें 25 से 30 शब्दों में देने हैं। एक प्रश्न हमारा कितना रहेगा? 2 मार्क्स का। तो 10 प्रश्न करेंगे तो कितने मार्क्स के हो जाएंगे? 20 मार्क्स के। ठीक है, समझ गए। 10 मार्क्स हम कर चुके हैं, 20 मार्क्स अब हम करना शुरू कर रहे हैं, तो हो जाएगा टोटल 30 मार्क्स का। सबसे पहले आ रहा है बिस्मिल्लाह खां की जीवन शैली कैसी थी। अब आपको ये बताना है, उनकी जीवन शैली बहुत ही साधारण सरल थी, ठीक है ना। इतने फेमस इंसान होने के बावजूद भी उनकी शैली बहुत ही सरल थी। देखिए क्या है, बिस्मिल्लाह खां ने अपनी जीवन शैली साधारण व्यक्ति की रखी थी। मतलब आप एक प्रसिद्धि प्राप्त कर चुके हो, भारत रत्न मिल चुका है, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने अपनी जीवन शैली को बहुत सादा और सरल रखा था। बिस्मिल्लाह खां सच्चे मुसलमान होते हुए भी गंगा मैया आ, आ, गंगा मैया नहीं थी। उन्होंने सदा उतनी ही फीस ली जितनी ही उनकी उनके परिवार की आवश्यकताओं को पूरा करती थी। तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है, मैं सही कर देती हूँ, ठीक है, 2 मिनट। देखिए क्या है, बिस्मिल्लाह खां ने अपनी जीवन शैली साधारण रखी थी। बिस्मिल्लाह खां सच्चे मुसलमान होते हुए भी मै, सच गंगा मैया में में आस्था रखते थे, गंगा मैया में आस्था रखते थे। ठीक है, उन्होंने सदा उतनी ही फीस ली, यहाँ ये काट दीजिए, ये नहीं रहेगा। उन्होंने सदा उतनी ही फीस ली थी जितनी उनकी तथा उनके परिवार की आवश्यकताओं को पूरा करती थी। कहने का तात्पर्य क्या था भाई, वो कहीं पे जाके बजाते थे तब उनके लिए उनको पैसे मिलते थे, उनके बहुत सारे शिष्य थे जो उनसे सीखने आते थे। सिर्फ उतनी जितना ज़रूरत उतना लिया था। उनकी बाबा विश्वनाथ तथा बालाजी में श्रद्धा रखते थे, मुसलमान होते हुए भी इसमें श्रद्धा रखते थे। रसिक और विनोदी स्वभाव के बिस्मिल्लाह खां के जीवन में कोई तड़क भड़क उपलब्धि का इससे पता चलता है, कोई तड़क भड़क नहीं थी। अब इससे क्या है कि इन्होंने इतनी सारी उपलब्धियां, जैसे होता है आज के समय में लोगों को पास पैसा आ गया, उपलब्धि आ गया, तो हमारे जीवन शैली, हमारा रहन सहन, खान पान सब बदल जाता है, तड़क भड़क आ, आ जाती है, लेकिन उनमें नहीं था। एक बार उनकी शिष्या ने उन्हें फटी तहमत पहनने के लिए टोका, परंतु बिस्मिल्लाह खां मुस्कुरा कर बोले, मुझे प्रतिष्ठा तो सहनाई ने दिलवाई है, तहमत अर्थात लुंगी ने नहीं। ठीक है, तो किसने दिलाई? शहनाई। मतलब इतने बड़े होने के बावजूद भी वो जिस तरीके से रहते थे वो उसी तरीके से रहना पसंद करते थे। वो फेम नेम आ जाने के बाद में उन्होंने वो अपना रहन सहन नहीं बदला। वे चाहते तो अपने लिए सभी प्रकार के भौतिक सुख इकट्ठा कर सकते थे, परंतु उन्होंने अपना जीवन अपनी इच्छा से सादगी और सरलता से व्यतीत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिस्मिल्लाह खां की ऐतिहासिक उपलब्धि क्या है? ऐतिहासिक उपलब्धि बोल दी गई है जो इतिहास में दर्ज है। तो चलिए देखते हैं क्या है। आज तक किसी भी महान से महान संगीतकार को यह गौरव नहीं मिला जो बिस्मिल्लाह खां को मिला। क्या था? बिस्मिल्लाह खां को आज़ाद भारत की पहली सुबह, आज़ाद भारत की पहली सुबह, हमारा देश कब आज़ाद हुआ था? 15 अगस्त 1947 को, उसकी पहली सुबह 15 अगस्त 1947 को लाल किले पर शहनाई बजाने का अवसर मिला था। ये एक पहली उपलब्धि थी। दूसरा ऐतिहासिक अवसर 26 जनवरी 1950 को लोकतांत्रिक गणराज्य के मंगल प्रभात के रथ की अगुवाई पर बिस्मिल्लाह खां को लाल किले पर शहनाई बजाने का मिला था। अब आप क्या था, 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का संविधान लागू हुआ था, तो उस दिन भी लाल किले पर पहली बार शहनाई बजाने का कार्य उस्ताद बिस्मिल्लाह अली खां को ही दिया गया था। तो ये दो ऐसे ऐतिहासिक इवेंट हैं, हमारे राष्ट्रीय इवेंट भी कह सकते हैं आप, उनका उस उसकी सुबह को मांगलिक बनाने का कार्य उस्ताद बिस्मिल्लाह अली खां को दिया गया था। <coughs> सॉरी, तो ये उनकी ऐतिहासिक उपलब्धि रही।
प्रश्न संख्या तीन पे आ जाते हैं। बिस्मिल्लाह खान ने संगीत के क्षेत्र में उन्नति के साथ साथ जीवन को अत्यंत सरलता और सादगी से व्यतीत किया। पाठ से उदाहरण देकर इस कथन को सिद्ध कीजिए। क्वेश्चन समझिए पहले क्या है। बिस्मिल्लाह खान ने संगीत के क्षेत्र में उन्नति के साथ साथ जीवन को अत्यंत सरलता और सादगी, मतलब उन्होंने बहुत प्रसिद्धि प्राप्त करी, ठीक है, उनका बहुत नेम हुआ, उनको बहुत इज्जत मिला, सम्मान मिला, लेकिन वो सारा जो नेम था, फेम था, वो उसका असर इनकी जीवन शैली पर नहीं आया। इन्होंने बहुत ही साधारण रूप से अपनी जीवन शैली को जिया। अब आपको ये उदाहरण निकालना है पाठ से कि ये जो सरलता सादगी उनके किस प्रसंग से हमें पता चलती है। तो एक वो तहमत वाला जो किस्सा था वो आप यहाँ पर दे सकते हो, ठीक है। चलिए देखिए क्या है। निश्चय ही बिस्मिल्लाह खान महान संगीतकार थे। उन्होंने शहनाई वादन कला को जिन बुलंदियों तक पहुंचाया है, यह एक असाधारण उपलब्धि कही जा सकती है। वे चाहते तो अपने भौतिक सुख के लिए धन दौलत बटोर सकते थे, परंतु उन्होंने ऐसा ना करके संगीत की साधना के साथ साथ सरल ढंग से जीवन व्यतीत किया। मतलब उनको इतना नेम मिला कि उसके लिए उन्हें बहुत अच्छे पैसे मिल सकते थे, लेकिन उन्होंने वो पैसे नहीं लिए। उनको जितनी ज़रूरत थी वो उतने पैसे लेते थे और उसी के हिसाब से काम करते थे हैं। लेकिन उस पैसे को चाहकर वो अपनी जीवन शैली में बहुत तड़क भड़क, बहुत ही रिहायशीपन ला सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। सादा सरल जीवन जैसे वो जीते रहे, उन्होंने वैसे ही जिया। उदाहरणतः एक बार अमेरिका का एक रॉकफेलर फाउंडेशन उन्हें और उनके संगीतकार साथियों को परिवार सहित अमेरिका में उनकी जीवन शैली के अनुसार रखना चाहता था। ठीक है, उनके पूरे परिवार को कैसे रखना चाहता, जैसे उनकी जीवन शैली है उस तरीके से वो रखना चाहते थे। किंतु बिस्मिल्लाह खां ने अमेरिका के ऐश्वर्य की चाहना रखते हुए उनसे पूछा कि वहाँ गंगा नदी कहाँ से लाएंगे। तो उन्होंने मतलब चाहते थे भाई अरे अमेरिका में वो लोग हमें उस तरीके से रहना चाह रहे हैं तो कोई भी चला जाता। उन्होंने सीधे बोला कि भाई आप हमारी जीवन शैली की तरह हमें रह लें, रख लेंगे, ठीक है, हम जैसे रहते हैं आप हमें रख लेंगे, लेकिन मेरे जीवन शैली, मेरे जीवन का एक महत्वपूर्ण अंग है गंगा, गंगा मैया। वो गंगा मैया आप कहाँ से लेकर आओगे हमारे लिए, हम्म, अमेरिका में। इससे उनकी सरलता एवं सादगी अन्य से अधिक दिखाई देती है। वे चाहते तो अपने लिए सभी प्रकार के सुख और आराम एकत्रित कर सकते थे, किंतु उन्होंने अपना जीवन अपनी इच्छा और सादगी के साथ जीना ही पसंद किया। मतलब जो उनके जीवन की सादगी थी वो रखते, चाहते तो उन्हें बहुत सारी चीजें अचीव हो सकती थी, मगर उन्होंने कभी भी उस लालच के साथ अपना संगीत नहीं किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। दुनिया कहती सुभान अल्लाह, तिस पर बिस्मिल्लाह खां कहते अब्दुल अल्हम्दुलिल्लाह। आश्रय स्पष्ट कीजिए। अब इस पूरे वाक्य का मतलब आपको बताना है। चलिए देखिए क्या है आश्रय इसका, क्या है। बिस्मिल्लाह खां की शहनाई की मधुर आवाज की प्रशंसा करते हुए दुनिया वाले कह उठते कि ईश्वर धन्य है, उसने ऐसा महान कलाकार बताया। कि मतलब वाह वाह करने लगते लोग, अरे वाह क्या बजाया, क्या शहनाई बजाई, लोग तारीफ करने के लिए मजबूर हो जाते, वो इतना अच्छी शहनाई वादन करते थे। इस प्रकार लोग उनकी कला को अद्वितीय बताते हुए उनकी तारीफ करते। अपनी उस प्रशंसा पर बड़ी विनम्रता को प्रदर्शित करते हुए बिस्मिल्लाह खां अपनी कला को ईश्वर की कृपा मानते। तो वो क्या कहते, अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब है कि ईश्वर की, अल्लाह की कृपा से मुझे ये प्राप्त हुआ, मैंने कुछ नहीं किया। अगर ईश्वर की जो है वो कृपा नहीं होती तो शायद मैं ये नहीं कर पाता। ये मेरी प्रशंसा मत करिए, अल्लाह की प्रशंसा करिए, उन्होंने मुझे इसके लिए चुना है। हुँ? प्रश्न संख्या पांच है। अक्सर समारोह और उत्सवों में दुनिया कहती है ये बिस्मिल्लाह खां है। यहाँ बिस्मिल्लाह खां की किस विशेषता की ओर संकेत किया गया है? क्या कहते हैं, समारोह और अवसरों में, मतलब समारोह अवसर मतलब बड़ी बड़ी पार्टीज होती, सब होते, लोग इंट्रोड्यूस कराते कि भाई ये बिस्मिल्लाह खां है। तो बिस्मिल्लाह खां को इंट्रोड्यूस क्यों कराया जाता? उनके संगीत वादन के लिए, उनकी शहनाई वादन के लिए, उनके व्यक्तित्व के लिए, उनकी यही विशेषता आपको बतानी। तो जो शहनाई जो वो इतनी अच्छी बजाते थे, इसलिए लोग उनसे जो हैं वो बहुत आ, क्या कहते हैं आदर सम्मान के साथ पेश आते और एक दूसरे से इसी को कहकर मिलवाते भी थे। तो क्या है, समारोह एवं उत्सवों में दुनिया बिस्मिल्लाह खां का जो रूप देखती वह एक महान शहनाई वादक का रूप होता था। क्या ना, वो तो भाई विश्व प्रसिद्ध शहनाई वादक थे, उनके जैसे शहनाई कोई बजा ही नहीं पाता था। तो समारोह उत्सवों में जब ये देखा जाता तो अरे भाई ये वो मशहूर शहनाई वादक हैं, इस तरीके से होता था। जहां बिस्मिल्लाह खां की फूंक और शहनाई की जादुई आवाज लोगों को सम्मोहित कर देती है, यहाँ बिस्मिल्लाह खां के अद्वितीय एवं मधुर शहनाई वादन की ओर संकेत किया गया है। तो इनकी कौन सी जो विशेषता बताई गई है, वो बताई गई है उनके जो इतनी अच्छी वो शहनाई बजा लेते हैं, जिसकी वजह से वो मशहूर शहनाई वादक बने। ये उनकी विशेषता की तरफ इशारा किया गया है।
प्रश्न संख्या छह है, मामू द्वारा शहनाई बजाते हुए सम पर आने पर अमीरुद्दीन कैसे दाद देता था? क्या कैसे दाद देते थे? वो एक पत्थर फेंक के देते थे ना। हाँ, इससे उनमें किस तरह की समझ का पता चलता है? भाई छोटे से अमीरुद्दीन को दाद देना क्या होता है? अब सम पे आना, जब चीज़ अच्छी लगे तो भाई दाद दे दो, तो वो दाद क्या कहते थे कि एक पत्थर ऐसे पटक के दाद दिया करते थे ना, तो वही चीज़ आपको यहाँ एक्सप्लेन करनी है। जब शहनाई बजाते हुए अमीरुद्दीन के मामू सम पर आते, ठीक है, तब वह धड़ से एक पत्थर जमीन पर मारता था। देखिए सम पर आने का मतलब ये होता है कि जहाँ से हमने शुरू किया, अब जहाँ से हम शुरू करते हैं वहाँ से भाई जाहिर सी बात है ऊंचा जाएगा, फिर नीचे जाएगा, फिर थोड़ा नीचे चला जाता है। सम का मतलब जहाँ से शुरू किया वहीं से बराबरी पे आ जाए। इससे पता चलता है कि सम पर आने की तमीज़ उसे बचपन से आ गई थी, यानी कि उन्हें संगीत का मतलब तब समझ में आ गया था कि जब वो मात्र छः साल के थे, एक ही सम क्या होता है। अब हमसे अगर बोला जाए कि भाई ये जहाँ से शुरू हुआ था वहाँ पर आप पहुँचे तो बताना, हम तो ना पहचान पाएंगे, भाई हमें संगीत का इतना समझ नहीं है, लेकिन उनको ये समझ थी बचपन से ही। परंतु उसे इस बात की समझ नहीं थी कि दाद देने के लिए वह कहा जाता है, सिर हिलाया जाता है, पत्थर नहीं पटका जाता। समझ में आया? जब कोई चीज़ भाई वाह, अरे कोई पसंद है, वाह वाह क्या बात है, ऐसे ऐसे करके सर हिलाया जाता है। लेकिन वो दांत कैसे देते थे? एक पत्थर उठा के पटक देते थे, उसको बोलते थे दांत देना। तो बच्चे थे, उन्हें ये सारी चीज़ों का शायद उन्हें अंदाज़ा नहीं था, इस तरीके से वो और रिएक्ट किया करते थे। प्रश्न संख्या सात है, बड़े कलाकार का मानवीय रूप किसे कहा जाता है और क्यों? अब बिस्मिल्लाह खां तो बहुत बड़े कलाकार थे, अब वो उनका एक मानवीय रूप देखने को मिला। तो इनका मानवीय रूप कई जगह देखने को मिला। जो खास तौर से मुझे टच किया वो मैं कह सकती हूँ कि जब मुहर्रम के दौरान वो नंगे पाँव आठ किलोमीटर जो है नौहा बजाते हुए रोते हुए जाते थे, तो वो एक मुझे बड़ा अच्छा रूप उनका देखने को मिलता है, अच्छा मिलता है। बिस्मिल्लाह खां एक महान कलाकार थे, मान सम्मान प्रसिद्धि आदि से परिपूर्ण, परंतु मुहर्रम के अवसर पर वे आम आदमी की तरह रुंदन करते हुए नौहा बजाते और आठ किलोमीटर तक पैदल चलते थे। तो अब सोचिए, अब ये मानवीय रूप है क्योंकि उन्हें भी इमाम हुसैन की शहादत को लेकर बहुत तकलीफ़ है कि भाई उनके और उनके परिवार के लोगों ने किस हद तक अपनी जान गंवाई, इस चीज़ का दुख है उनको। इसीलिए वो भाई रो तो कोई भाई आप आठ किलोमीटर आप पैदल चलते जाओ, रोते जाओ, how is it possible? अगर आपके मन में फीलिंग नहीं है तो आप थोड़ी देर नाटक का रो सकते हो, इतनी दूर तक आप नाटक का नहीं रो सकते। यानी कि वो लिटरली अपने मन से इस चीज़ को लेकर दुखी थे जो इतना वो रोते हुए जाते थे। वो भी पैदल जा रहे हैं, नंगे पाँव जाया करते थे।
मुहर्रम के दिनों में वे राग रागनियां बजाना तक छोड़ देते थे, मतलब संगीत से इतना उनको प्रेम था, लेकिन उन दस दिनों के लिए मुहर्रम के वो किसी तरह की राग रागनी को अदा नहीं करते थे। एक बड़े कलाकार का इस सामान्य व्यक्ति की तरह सामाजिक परंपरा का निर्वाह करना ही उनका मानवीय रूप कहा जा सकता है। इतने बड़े कलाकार थे लेकिन अपनी परंपरा और संस्कृति से पूरी तरह जुड़े हुए थे, पूरी तरह उसको फॉलो करते थे, तो ये एक मानवीय रूप ही प्रदर्शित उनका करता है। प्रश्न संख्या आठ है, हिरण की महक का उदाहरण लेखक ने किस संदर्भ में दिया है? अब देखिए हिरण की महक का आप सभी को पता है कि हिरण की नाभि में कस्तूरी होती है और वो उससे मोहित होकर उसको महक बहुत अच्छी लगती है और वो उस महक के स्रोत को खोजना चाहता है। वो पूरे जंगल में फिरता रहता है कि जो है कि वो महक मिल जाए, मुझे महक मिल जाए, लेकिन उसे ये खुद ही नहीं पता होता कि वो खुद उसके अंदर है और बेचारा भटकता रहता है। उसी तरीके से बिस्मिल्लाह खां थे। बिस्मिल्लाह खां सारी उम्र ईश्वर से सच्चे सुर की अदायगी की गुजारिश करते रहे, लेकिन वो सच्चे सुर तो खुद उन्हीं के अंदर थे। वो जिस सच्चे सुर की खोज में लगातार रियाज करते थे, इतना संगीत अदायगी करते थे, ईश्वर से प्रार्थना करते थे, लेकिन वो कहाँ था? वो खुद उनके अंदर था। हुँ? तो यही चीज़ बताई गई है। तो देखिए क्या है, लेखक कहता है जिस तरह हिरण अपनी महक से परेशान होकर पूरे जंगल में उस वरदान को ढूंढता है जिससे सुगंध उसके अंदर समाई हुई रहती है, उसी तरह बिस्मिल्लाह खां अस्सी वर्ष से सोचते आए कि सातों सुरों को बरतने की योग्यता उन्हें सलीके से अभी तक क्यों नहीं आई। लेखक का आशय यह है कि बिस्मिल्लाह खां के अंदर सुर की सारी विशिष्टताएं विद्यमान हैं, फिर भी वे सुर की तलाश में लगे रहते थे। मतलब वो जो है अध्ययन, मतलब पूरा एक रियाज करना, रियाज करते रहते थे, ईश्वर से मांगते रहते थे, हर एक कोशिश करते रहते थे कि बस उन्हें सच्चे सुर प्राप्त हो जाए। लेकिन वो खुद नहीं जानते थे कि वो सारे सच्चे सुर तो खुद उन्हीं के अंदर बैठे हुए हैं, क्योंकि जब वो शहनाई बजाते थे तो वो सच्चे सुर उस शहनाई से निकलते थे और लोगों के दिलों में जाकर बैठते थे। तो जो उनकी शहनाई को सुनते थे तो वो उसे महसूस करते थे कि ये पूरी शिद्दत से बजाई गई शहनाई है। हुँ? प्रश्न संख्या नौ है, बिस्मिल्लाह खां की जीवन पद्धति कैसी थी तथा उससे हमें क्या शिक्षा मिलती है? हमें चाहे जिंदगी में कितना भी नेम मिल जाए, मतलब कितनी भी प्रसिद्धि मिल जाए, कितनी भी धन दौलत रह जाए, हमें अपने जीवन की, अपने परिवार की, इन सभी की जड़ों को पकड़ कर रखना है। ये नहीं कि पैसा आया तो हम उड़ते फिरे, हमारे अंदर घमंड आ जाए, हमारे रहन सहन में बदलाव आ जाए, बोलचाल बर्ताव में बदलाव आ जाए, ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। हम्म देखिए क्या है, बिस्मिल्लाह खां की जीवन पद्धति अत्यंत सरल और सहज थी। वे इतने महान शहनाई वादक होकर भी एक साधारण व्यक्ति की भांति जीवन व्यतीत करते थे। मतलब आपको इतना भाई, जब इतने आप फेमस हैं तो जाहिर सी बात है आपको उतना पैसा भी मिलता है, उसके बावजूद वो उतना ही पैसा ग्रहण करते थे जितना उनकी ज़रूरत थी, बाकी पैसा वो ठुकरा दिया करते थे। तो चाहते तो वो बहुत ज़्यादा रिच हो सकते थे, लेकिन उतना वो रिच नहीं हुए क्योंकि वो जानते थे कि ये हमारे अंदर घमंड पैदा करेगा, इसीलिए तो उन्होंने साधारण जैसा व्यक्ति जैसा जीवन ही जिया। वे मुसलमान होते हुए भी अन्य धर्मों का आदर करते थे। खुद मुसलमान थे लेकिन हिंदू धर्म की में देखिए कितना आदर सम्मान करते थे वो। बालाजी मंदिर, काशी विश्वनाथ, गंगा मैया, इन सब में भी उतनी ही आस्था रखते थे। दिखावा व अहंकार तो उनके पास फटकता तक ना था। उनके जीवन जीने की इस पद्धति से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें सहज व एवं स्वाभाविक जीवन जीना चाहिए। विनम्रता और अहंकार रहित जीवन महानता का गुण है, जिसे हमें अपने जीवन में अपनाना चाहिए। हमें भी दूसरों के धर्म का सम्मान करना चाहिए और अपने काम में ही अपना ध्यान लगाना चाहिए। तो बिस्मिल्लाह खां जी का पूरा जो संपूर्ण जीवन रहा, उनका जो व्यक्तित्व रहा, वो हमें बहुत कुछ सिखाता है और हमें इसीलिए ये पाठ हमारे सामने रखा भी गया है कि ऐसे व्यक्तित्व को आप देखिए और पहचानिए ताकि इनसे काफ़ी कुछ चीज़ें आप सीख सकें, जान सकें। इनके जीवन जीने के तरीके, तौर तरीके, रहने के, दूसरों का बर्ताव करने के, खुद अपने धर्म में आस्था रखने की, सारी परंपराओं को मानने की, उतनी ही श्रद्धा दूसरे धर्म की करने की और आदर करने की। ये ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो उनका जीवन हमें सिखाता है और हमें सीखनी भी चाहिए। प्रश्न संख्या 10 है, आज के समय में बिस्मिल्लाह खां जैसे आदमी क्यों पैदा नहीं हो सकते? भाई आज का समय जो है ना वो स्वार्थी हो चुका है, ठीक है। तो आज के समय में ऐसे लोग क्यों पैदा नहीं हो सकते? देखिए क्या है, आधुनिक युग भौतिकवादी युग है, यानी कि हर चीज़ हम प्रैक्टिकली लेते हैं, हमारे अंदर इमोशंस को लेकर जगह नहीं है। जो चीज़ है उसके प्रोज एंड कॉन्सेस को लेकर चलते हैं, इमोशनली हम ज़्यादा नहीं इन्वॉल्व हो पाते हैं। मनुष्य अधिक से अधिक पैसा कमाने के लिए मिट्टी में खाद और कीटनाशक प्रयोग करता है। भाई ज़्यादा उपज होगी तो हमें ज़्यादा पैसा होगा, लेकिन ये कितना हानिकारक है ये नहीं सोचता। जिससे फसल अधिक तो हो। पहले समय में मनुष्य की आवश्यकताएं सीमित थी, इसलिए मिट्टी में रस घुला होता था। यह रस मिट्टी ही प्राकृतिक रूप से हवा, पानी, आग और आकाश से लेती थी। मिट्टी की उपजाऊ शक्ति में मनुष्य ने अपना दखल देना आरंभ कर दिया, जिसमें विकृत और भौतिक सुख वाली वृत्ति से के लोग पैदा होने लगे।
तो क्या हुआ देखिए, इसको इन्होंने थोड़ा साइंटिफिकली समझाया है, हम ऐसे समझाते हैं। पहले के समय में लोगों की ज़रूरतें कम थी, इच्छाएं इतनी नहीं हुआ करती थी, हर चीज़ को पा लेने की जो इच्छा होती है वो लोगों, उन लोगों के अंदर नहीं थी। तो जब हमारी ज़रूरतें सीमित होती हैं तो हमारे अंदर उतना कमाने की धुन नहीं होती। वही चीज़ हुआ, अब भाई धीरे धीरे व्यक्ति के अंदर क्या आया कि भाई हमें ज़्यादा पैसा अर्न करना है, हमें ज़्यादा लेविश लाइफ मिलेगी, ज़्यादा अच्छी लाइफ मिलेगी। तो उसको कमाने के लिए आपने जो है बहुत सारी यूरिया, कीटनाशक, इन सब का इस्तेमाल हमने खेती में करना शुरू कर दिया। फसल तो बहुत अच्छी हुई, लेकिन जो उसकी पौष्टिकता थी वो धीरे धीरे नष्ट हो गई। भाई हम खाना क्यों खाते हैं? ताकि फसल की जो पौष्टिकता है वो हमें प्राप्त हो, हमें प्राप्त होगी तो हम मजबूत बनेंगे। लेकिन इंसान ने फ़ायदा देखा, लेकिन उसके पीछे हो रहे नुकसान की तरफ ध्यान नहीं दिया। नतीजा ये हुआ कि जब हमने उसके अंदर से पॉजिटिविटी ही हटा दी तो व्यक्ति जो फसल खा रहा है उसके अंदर वो चीज़ पूरी तरीके से ख़त्म हो गई। इसीलिए बिस्मिल्लाह खां जैसे लोग आज पैदा नहीं होते। क्यों? क्योंकि आजकल के लोग ज़्यादातर भौतिकवादी हैं, प्रैक्टिकली हैं कि भाई मैं इतना काम कर रहा हूँ तो मुझे इतना पैसा मिलना चाहिए, मुझे इसके बेनिफिट्स मिलने चाहिए। हम फ़ायदा देखते हैं, हम इमोशनली चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होते हैं। ठीक है, तो ये हमारा पूरा डीपीपी था जो मैंने आपको कंप्लीट कराया। ठीक है, आई होप बहुत सारे आंसर्स जो हैं आपके अच्छे गए होंगे, मुझे उम्मीद है। एक दो चीज़ें जो हैं वो थोड़ी ट्रिकी थी, उनमें आपके आंसर गड़बड़ हो सकते हैं, लेकिन मेरी उम्मीद है कि आपने बहुत अच्छे से किया होगा। तो इसी तरीके से हम करते हुए धीरे धीरे आगे करते करते हमने चैप्टर नंबर 11 ख़त्म कर दिया। अब हम शुरू करेंगे अपनी इसी बुक का लास्ट चैप्टर संस्कृति, यानी कि क्षितिज बुक का हमारा लास्ट चैप्टर है संस्कृति, जिसे हम शुरू करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो से। तो वो भी पढ़िएगा, वो एक निबंध है, बहुत ध्यान से पढ़ना है क्योंकि थोड़ा सा टफ है, चीज़ें आपको बहुत ही वेरिएशन से समझाई जाएंगी इसमें और इनसे क्वेश्चंस आते ज़रूर। संस्कृति एक ऐसा चैप्टर है जिससे हंड्रेड परसेंट श्योर है कि क्वेश्चंस आएंगे ज़रूर। तो इस चैप्टर को बेसिक से अच्छे से समझना है, क्वेश्चंस तो बहुत सारे बन सकते हैं वेरिएशन के साथ। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, bye bye.